हेलो एवरीवन, आज आप लोगों का एफआर का पेपर कंप्लीट हो चुका है। तो एफआर के पेपर का आज अपन एक बार फटाफट से रिव्यू देख लेते हैं कि किस तरीके का आपका एफआर का पेपर रहा। एंड उसके बाद मैं आज के इसी वीडियो में आपको एसएफएम की स्ट्रेटेजी भी बता दूंगा कि एसएफएम को डेढ़ दिन में कैसे अपने को प्रिपेयर करना है। तो एफआर का जो पेपर आया है न्यू कोर्स का, वो काफ़ी टफ पेपर था। इसके अंदर दो से तीन सम ऐसे थे जो एसएम में आपको देखने को मिल जाएंगे। बाकी जो सम्स थे उनमें कुछ सम्स ऐसे थे जिनमें एसएम और आरटीपी में आपको सम देखने को मिलेंगे, बट उनमें कुछ चेंजेस करे गए और कुछ सम्स कंप्लीटली न्यू थे। तो ये बहुत टफ और लेंदी पेपर था न्यू कोर्स का। पिछली बार नवंबर में आईसीएआई ने ईजी पेपर दे दिया था एफआर का, बहुत इस बार टफ कर दिया। और ये चीज़ हाँ हमने एक बार वीडियो बनाया भी था पहले भी, अतुल और मैंने, तब भी आपको बोला था कि एफआर के लिए थोड़ा प्रिपेयर रहना, इस बार टफ पेपर आ सकता है। ओल्ड कोर्स का पेपर की अगर मैं बात करूँ तो ओल्ड कोर्स का पिछली बार एफआर का टफ था नवंबर के अंदर, तो इस बार इन्होंने ईजी पेपर एवरेज पेपर रखा है ओल्ड कोर्स का, जो कि ऑलमोस्ट पीएमएसएम से था। तो उसमें कुछ ज़्यादा डिस्कशन करने जैसा है नहीं, तो अपन एक बार न्यू कोर्स के पेपर का डिस्कशन करते हैं। इस पेपर में अगर मैं एबीसी एनालिसिस की बात करूं तो ए कैटेगरी से अराउंड 69 मार्क्स का पेपर था, बी कैटेगरी से 21 मार्क्स का, यानी टोटल ए और बी कैटेगरी से 90 मार्क्स का पेपर था और सी कैटेगरी से 30 मार्क्स का। तो जैसा कि मैंने हमेशा बोला कि ए और बी कैटेगरी मिला के 90 टू 100 मार्क्स आपका कवर करेंगे ही करेंगे, तो इस बार भी 90 मार्क्स का पेपर अराउंड ए और बी कैटेगरी से था। और ये जो पेपर था एफआर का, काफ़ी कंसेप्चुअल पेपर था न्यू कोर्स की। मैं न्यू कोर्स के पेपर की बात कर रहा हूँ, टफ पेपर तो था ही, लेंदी भी था, बट कंसेप्चुअल पेपर था पूरा। अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हैं तो आप इस पेपर को टैकल कर पाए होंगे। एंड मैंने क्लास में भी आपको कंसेप्ट नोट्स लिखवाए थे। क्लास में सभी स्टूडेंट्स को आपको मैंने सौ से डेढ़ सौ पेज के अराउंड कंसेप्ट नोट्स दिए थे, जिनको अपन ने डिस्कस किया था। उन सभी नोट्स में ये सारे जितने भी क्वेश्चन थे पूरे इनके सभी कंसेप्ट्स कवर थे। अगर आपने वो ढंग से कर लिए होंगे तो इस पेपर को आप बहुत अच्छे से टैकल कर पाए होंगे। सौ डेढ़ सौ पेज के जो मैंने आपको कंसेप्ट नोट्स क्लास में दिए थे, पूरा पेपर उसमें कवर था अपने क्लास के कंसेप्ट नोट्स में। चलिए अब अपन एक बार पेपर को मैं एक बार ऊपर ऊपर से आपका डिस्कशन करवा देता हूँ कि कौन सा क्वेश्चन कहाँ से कैसे था। देखिए जो क्वेश्चन नंबर वन ए है, ये आपका कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाने का क्वेश्चन आया। देखने में ऐसा लगता है कि यार देखा हुआ सा क्वेश्चन है, बट इस क्वेश्चन में आईसीएआई ने क्या किया, सीएफएस बनाना है पर बिजनेस कॉम्बिनेशन के जो इन्होंने कुछ स्पेसिफिक सम्स दे रखे थे, उस सम्स के कुछ डेटा को उठाया, कुछ दो तीन सम्स के मतलब तीन चार सम्स के डेटा को उठाकर एक में मिक्स करके एक नया फ्रेश क्वेश्चन इन्होंने बना दिया। तो एक नया क्वेश्चन बनाया है, लेकिन आईसीएआई के जितने सम्स थे उन्हीं के डेटा को मिला जुला कर पूरे कंसेप्ट अपन ने इसके डिस्कस करे थे पूरे। वही चीज़ मैं वा-, वापस बोल रहा हूँ कि क्लास में जो मैंने आपको कंसेप्ट नोट्स लिखवाए थे सौ डेढ़ सौ पेज के, अगर वो ढंग से आपने कर लिए थे याद, तो इस पेपर को टैकल करने में आपको कोई दिक्कत नहीं आई होगी। इसके बाद ये वन बी, ये इंडियस वन का क्वेश्चन है। इसमें ऑलरेडी इस तरीके का एक क्वेश्चन है अपने पास, लेकिन कुछ इसमें थोड़ा चेंज किए गए हैं इस क्वेश्चन में। इसके बाद टू का ए, ये आपका क्वेश्चन है इम्पेयरमेंट का, तो कंप्लीटली न्यू क्वेश्चन है। Then ये टू का बी आपका जो क्वेश्चन है ये रेवेन्यू वाले का है, कंप्लीटली न्यू क्वेश्चन है ये भी। Then थ्री का ए इंडियस वन वन सिक्स लीजेस का क्वेश्चन है और ये भी आपका न्यू क्वेश्चन है। इसके बाद इंडियस थर्टी एट इंटेंजिबल असेट, ये भी आपका नया क्वेश्चन है, लेकिन आप कर सकते हो कंसेप्ट वाली चीज़ें सारी। इंडियस वन जीरो एट इस तरीके का कुछ सम आपको देखने को मिल जाएगा, ऑलमोस्ट सेम नहीं है पर इस तरीके का आपको पास आरटीपी और एसएम में देखने को सम मिल जाएगा।
इसके बाद ये आपका सम आ गया इंड एस 109 का। ये क्वेश्चन बस कॉपी पेस्ट आपके स्टडी मटेरियल में सेम सम है ये, और ये मैंने आपको इंपॉर्टेंट सम में मार्क भी कराया था और ये सम एज इट इज आ गया। ये थोड़ा लेंथी सम होता है तो ये सम एग्जैक्टली कॉपी पेस्ट है आपके स्टडी मटेरियल से। इसके बाद सी एस आर का न्यू सम है, इंटीग्रेटेड रिपोर्टिंग न्यू सम है, और इन दोनों में और करके इन्होंने चॉइस दी है, सी एस आर कर लो या इंटीग्रेटेड रिपोर्टिंग का सम आप कर दो। इसके बाद ये आपका इंड एस 102 का न्यू सम है रीप्राइसिंग मॉडिफिकेशन से रिलेटेड। इसके बाद आपका ये वाला जो सम है डेफर टैक्स असेट या लाइबिलिटी रिकॉर्ड करने का इंड एस 12 का, ये सम इन्होंने क्या किया है, जो आपका मई 21 का मॉड्यूल आया है उसमें ये इन्होंने सम दिया हुआ है, और ऐसा ही सम आपके पुराने मॉड्यूल में भी है, लेकिन पुराने मॉड्यूल में वो आपके बिजनेस कॉम्बिनेशन वाले चैप्टर में गुडविल रिलेटेड कैलकुलेशन करवाता है। यहाँ पे direct defer tax asset, defer tax liability calculate करवा रहा है। तो ये सम आपके पास ऑलरेडी अपन बोल भी सकते हैं और इस तरीके का सम आप इजीली टैकल कर सकते हो। बाकी मई 21 के मॉड्यूल में आया है ये वाला सम। इसके बाद ये वाला सम इंड एस 41 का नया सम है, ये इंड एस 16 का नया सम है। इसके बाद ये वाला जो क्वेश्चन है आपका इंड एस 109 का, इस तरीके के सम आपको ऐसे में मिल जाएंगे। और ये आपका कैश फ्लो का नया सम है इंड एस 7 का। और ये वाला जो सम है आपका, ये है आपका एसोसिएट्स की अकाउंटिंग से रिलेटेड, और ये आया है मई 21 के अपडेटेड मॉड्यूल से। मई 21 के मॉड्यूल से जो क्वेश्चंस आए हैं ये मैंने आप लोगों को क्लास वाले स्टूडेंट्स को एडिशनल लगभग 140 क्वेश्चन की एक पीडीएफ फाइल दे दी थी, तो अगर वो आपने कर ली होगी तो ये सब भी आप टैकल कर पाए होगे। बाकी इसके अंदर कंसेप्ट बिल्कुल सेम वही है जो अपन ने पूरे डिस्कस करे थे, मैंने आपको स्टेप्स लिखवाए थे क्लास में। तो पेपर ये अपन बोले तो एसएम से तो थोड़ा सा था, बिल्कुल 2-3 क्वेश्चन जो मैंने आपको बताया कि एसएम से थे, बाकी घुमा फिरा के क्वेश्चन थे, कंसेप्चुअल क्वेश्चन थे, टफ पेपर था, लेंदी पेपर था, तो कोई दिक्कत नहीं है। अब इस पेपर को आप भूल जाओ। सिंपल सी चीज़ जो अब आपको करनी है कि ये पेपर जैसा हुआ है बस साइड में रख दो, अब इस पेपर के बारे में नहीं सोचना आपको, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं कि बस एक पेपर टफ आ गया या लेंदी आ गया या उनसे सही से सॉल्व नहीं हुआ तो उसको सोचते रहते हैं बार बार, तो उसको नहीं सोचना है। इस यही पर्पज़ है इस वीडियो को बनाने का कि ऐसा मत सोचना। अब बस जो हो गया ये अब आपके कंट्रोल में नहीं है, ये पेपर ये आपके कंट्रोल से बाहर जा चुका है, आपके कंट्रोल में रिमेनिंग 7 पेपर्स, तो उनको अब आपको फोकस करना है, इसको छोड़ दो। और ऐसा टफ पेपर सिर्फ आपके लिए अकेले के लिए नहीं है, पूरे इंडिया में जितने भी स्टूडेंट्स हैं सभी के लिए टफ पेपर था, सभी के लिए कंसेप्चुअल पेपर था। तो ऐसे पेपर में सब इक्वल हो जाते हैं सभी स्टूडेंट्स। और दूसरी चीज़, टफ पेपर में बोनस मार्किंग, ग्रेस मार्किंग भी करता है आईसीएआई, और थोड़ी मार्किंग जो है वो टिपिकल नहीं होती है, यहाँ पर थोड़ी लूज मार्किंग हो जाती है। तो ऐसे पेपर में कई बार क्या होता है कि हम एक्सपेक्ट कम कर रहे होते हैं, थोड़े ज़्यादा मार्क्स आ जाते हैं। तो घबराना नहीं है, इस पेपर को कंप्लीटली साइड रखो, आने वाले पेपर पे पूरा फोकस रखो कि अब बस इस पेपर में जो हमारी कमी रही है वो नेक्स्ट पेपर में नहीं रहनी चाहिए। तो नेक्स्ट पेपर अब आपका एसएफएम का है, उसमें अब आपको क्या करना है, देखो एसएफएम में चार चैप्टर हैं जिनके मैंने रिवीजन लेक्चर्स ऑलरेडी प्रोवाइड करवा दिए हैं, derivative, interest rate risk management, security analysis, security valuation, new course और ओल्ड कोर्स। जितने भी स्टूडेंट हैं सब उन लेक्चर्स को देख लेना, क्योंकि उसमें पूरे कंसेप्ट मैंने आपको डिस्कस करे हैं।
क्योंकि कंसेप्चुअल क्लैरिटी होना बहुत ज़रूरी है। हर बार मैं बोलता हूँ F R S F M costing, तीन ऐसे पेपर हैं जिनमें कंसेप्चुअल क्लैरिटी के बिना पेपर में नहीं जाना चाहिए। तो कंसेप्चुअल क्लैरिटी के लिए उसमें पूरे कंसेप्ट मैंने डिस्कस करे बहुत कम टाइम फ्रेम में, तो आप डबल की स्पीड में भी देखोगे तो आराम से इन चारों चैप्टर को दो से तीन घंटों में आप रिवाइज कर लोगे। तो इन चैप्टर्स को आप रिवाइज कंसेप्ट, उसमें कंसेप्ट नोट्स के साथ जो मैं क्लास में देता हूँ उसके साथ मैंने रिवाइज करवाए हुए हैं वो चैप्टर्स। इसी यूट्यूब चैनल पर आपको सारे चैप्टर्स का लिंक मिल जाएगा, तो वो आप देख लेना। और उसके बाद जो बचे हुए चैप्टर्स हैं उन सबके आपके पास जिस भी टीचर के आपने CLASSES ली थी, जो भी करा था, वहाँ से कंसेप्ट नोट्स आपने सेल्फ स्टडी से बनाए थे कंसेप्ट नोट्स, तो उन कंसेप्ट नोट्स को जरूर रीड करना। सबसे पहले कंसेप्ट्स को रिवाइज करना, देन उसके बाद हर चैप्टर में हर कैटेगरी का एक एक सम देख के चले जाना। सम सॉल्व मत करना, हर कैटेगरी का एक एक सम बस देख के चले जाना कि इस टॉपिक के ऊपर एक सम देख लिया, इस टॉपिक के ऊपर जितने भी सम अवेलेबल है। सम देखने का आते हैं, एसएम है आपके पास, एसएम के क्वेश्चन देख लेना, इलस्ट्रेशन और एक्सरसाइज के जो टेस्ट योर नॉलेज के, और ओल्ड कोर्स की प्रैक्टिस मैनुअल। न्यू कोर्स वालों को ओल्ड कोर्स की प्रैक्टिस मैनुअल जरूर देखनी है, ओल्ड कोर्स वालों को सिर्फ ओल्ड कोर्स की प्रैक्टिस मैनुअल देखनी है, और न्यू कोर्स वालों को जो सेम चैप्टर्स हैं उनके लिए ओल्ड कोर्स की प्रैक्टिस मैनुअल के प्रैक्टिकल क्वेश्चन देखना। और न्यू कोर्स में थियरी भी अच्छे से आपको पढ़ के जानी है, थियरी आपके बीस नंबर की आती है, तो उसके लिए चैप्टर नंबर हाँ chapter number one, chapter number two, chapter three, chapter six और चैप्टर फोर्टीन, ये पांच चैप्टर की आपको थ्योरी अच्छे से करके जानी है। एसएम से जितने भी हैं उनके टॉपिक्स में जो भी पॉइंट्स पॉइंट्स हैं वो याद करके जाना, अंदर का कंटेंट याद मत करना। एग्जाम में पॉइंट एज इट इज़ लिखना, अंदर के कंटेंट में दो से तीन लाइन बना के अपनी जनरल अंडरस्टैंडिंग के बेसिस पे आपको लिखना रहेगा। इस तरीके से एसएफएम को डेढ़ दिन में प्रिपेयर करो। इस पेपर को कंप्लीटली भूल जाओ, एफआर को साइड में रख दो। बस टफ, मैं बार बार बोल रहा हूँ, टफ सिर्फ आपके लिए नहीं है, पूरे इंडिया के लिए था। टफ पेपर था, लेंदी था, कंसेप्चुअल पेपर था, ठीक है। तो अब एसएफएम पे फोकस करो, अच्छे से उसका पेपर दे के आओ, और जो इसमें कमी आपने छोड़ी है उस पर आपको पूरा करना है। और एक चीज़ माइंड में बिल्कुल ध्यान रखना, न्यू कोर्स वाले ऐसा ना सोचे कि नवंबर में एसएफएम टफ आ गया था तो इस बार कंप्लीटली ईजी आएगा, तो ऐसा कभी आईसीएआई का एक फिक्स पैटर्न नहीं होता, ये कुछ भी कर देते हैं आईसीएआई वाले, कोई भरोसा नहीं है दोबारा हार्ड दे दें। तो प्रिपेयर रहो, माइंड को ऑलरेडी माइंडसेट को उस अकॉर्डिंग प्रिपेयर रखना कि टफ भी आ जाए तो हम टैकल करेंगे, क्योंकि टफ सिर्फ मेरे लिए नहीं होगा, पूरे इंडिया के लिए होगा। और सेम चीज़ ओल्ड कोर्स वालों को भी ध्यान में रखनी है कि ऐसा कुछ मत सोचना कि पिछली बार एसएफएम ईजी आया था तो एकदम टफ आ जाएगा हमारे साथ, कुछ भी हो सकता है। बस हर पेपर के लिए तैयार रहो, कंसेप्ट पढ़ के जाओ, कंसेप्ट क्लियर हैं, हर पेपर को आप टैकल कर पाओगे। चलिए आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू सो मच.